हेलो एवरीवन, साथियों कैसे हैं? मुझे उम्मीद है कि आप स्वस्थ होंगे। 28 अगस्त को आपका यानी आज के डेट में जो आपका पेपर का एग्ज़ाम हुआ है तो इसमें 25 यानी 25 नंबर का जो क्वेश्चन पूछा था है Teaching learning Apptitude के, तो एक एक करके सभी क्वेश्चन का आंसर देखेंगे, ठीक ना। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यानी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, इन कारकों में से सीखने की गुणवत्ता और मात्रा को प्रभावित नहीं करता है, ठीक ना। जैसा कि मैंने बताया था कि नहीं है और हैं पर क्लिक कर देना है, तो भौतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक या सुविधा, ठीक ना। तो इसमें जो हो जाएगा ये आपका भौतिक हो जाएगा, ठीक ना। क्या हो जाएगा, एक इन कारकों में जो सीखने की गुणवत्ता और मात्रा को प्रभावित नहीं करता है, ये आपकी क्या हो जाएगा, ये आपकी भौतिक हो जाएगा, ठीक। उसके बाद है एक शिक्षक के पास होना चाहिए विषय का ज्ञान, सही बात है। शिक्षण विधियों का ज्ञान, ये भी सही बात है। छात्रों का ज्ञान, ये भी सही बात है। यानी इस प्रकार उपयुक्त सभी, ठीक ना। तो क्या हो जाएगा, संतानवे का इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक। उसके बाद है यदि कोई छात्र कक्षा में शरारत करता है तो शिक्षक को यह करना होगा, शिक्षक को क्या करना होगा, माता-पिता की रिपोर्ट या प्रधानाध्यापक की रिपोर्ट या छात्रों को दंड। तो मैंने बताया था कि दंड वाला क्या होता है, पॉजिटिव में बच्चे अगर गलती करते हैं फिर भी उसको दंड के द्वारा नहीं दिया जा सकता है। इस पर क्या होगा, अंठानवे का क्या होगा, छात्रों पर केस स्टडी होगा, case study on the student, ठीक ना। तो क्या कर सकते हैं आपका, ये छात्रों पर केस स्टडी होगा, तो ठीक ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद निन्यानवे क्वेश्चन है, निन्यानवे नंबर, डिजिटल शिक्षा में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? पूछा जा रहा है सबसे महत्वपूर्ण भूमिका, ठीक। तो इसमें क्या है, उसमें चारों ही इम्पोर्टेंट होंगे, ठीक ना, और उसमें सबसे बेस्ट को चुनना होगा। दूरस्थ शिक्षा मोड में ऑपरेटिंग तकनीक या कक्षा की निगरानी या आलोचनात्मक सोच को बढ़ावा देना या एक सूत्रधार। देखिए यहाँ पूछा जा रहा है कि डिजिटल कक्षा में, डिजिटल कक्षा में जो होगा ये दूरस्थ शिक्षा मोड में ऑपरेटिंग तकनीक, जहाँ यहाँ डिजिटल शिक्षा यानी वह भी तकनीक की बात हो रही है, तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। आप कह सकते हैं कि आलोचनात्मक यानी प्रमो ये हमारा आलोचनात्मक सोच को बढ़ावा देना हो सकता है, ठीक ना, प्रमोटिंग क्रिटिकल थिंकिंग, तो ठीक ना। तो इसमें पूछा जा रहा है डिजिटल कक्षा को लेकर, तो डिजिटल कक्षा क्या होगा, ये ऑपरेटिंग तकनीक को यानी operating technology in distance learning mode, यानी इस पर बढ़ावा देता है, और इस पर सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो जाएगा, निन्यानवे का ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक।
उसके बाद है, यदि शिक्षक छात्रों को विषय के चयन में मदद करता है तो उसकी भूमिका किस प्रकार होती है? देखिए गौर से सुनिएगा, कह रहा है कि यदि शिक्षक छात्रों को विषय के चयन में मदद करता है तो उसकी भूमिका, यानी कोई सब्जेक्ट मान लीजिए कभी इंटर आपने साइंस से किया है या फिर आर्ट से किया है, किसी से राय विचार लेते होंगे तो यह कभी काल सुने होंगे यहाँ एक काउंसलर मीटिंग हो रहा है जिसमें आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, ठीक ना। तो यही एक काउंसलर है जिसमें क्या कर सकते हैं, विषयों के चयन में आपकी मदद कर सकता है, यह आपकी क्या कहलाता है, यह आपकी काउंसलर कहलाता है, ठीक। उसके बाद आपका अगला नंबर क्वेश्चन है, एक अच्छे स्कूल प्रधानाचार्य के गुणों में शामिल है, क्या शामिल है? एक सक्रिय श्रोता, सही बात है। कार्यों का कुशल प्रतिनिधि, ये भी सही बात है। सकारात्मक व्यवहार का विकास करता, ये भी सही बात है। जब तीनों सही है तो मैंने बताया था ऑप्शन नंबर डी को नहीं छोड़ना है। अगर सभी पॉजिटिव हो तो ऑप्शन नंबर अगर डी अगर उपयुक्त सभी हो तो ये सभी वाला होता है, और यहाँ हुआ भी दो तीन हो गया है ना, ऐसे ही हुआ होगा। कौन सा सिद्धांत व्यावसायिक नैतिकता का नहीं है, आपका पूछा जा रहा है। स्वायत्तता का सिद्धांत और संतोष का सिद्धांत या सार्वभौमिक का सिद्धांत या मानवता का सिद्धांत। पूछा जा रहा है व्यावसायिक नैतिकता का सिद्धांत ये नहीं है, ठीक ना, नहीं है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, असंतोष का सिद्धांत ये नैतिकता का नहीं है, ठीक ना। तो नहीं नहीं में क्या होगा, नहीं वाला ये उत्तर हो जाएगा, निगेटिव नेगेटिव चूज करना है। उसके बाद देखिए मैंने जो बताया था वो स्टूडेंट भी ऐसे किए हुए हैं, नहीं पर टिक लगाना है, क्योंकि अगर नहीं पे अगर टिक नहीं लगाते हैं तो बनाते समय भूल जाते थे कि क्या होगा, पॉजिटिव क्वेश्चन पूछा गया है कि नेगेटिव क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक ना। तो ऐसे टिक लगाया हुआ बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक ना। जैसा मैंने बताया था आप लोग को, निम्नलिखित में से किसके लिए लोकतंत्र खरा नहीं है, खरा नहीं है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, यह राजवंश शासन, आपका ऑप्शन नंबर ए जो है ये करेक्ट हो जाएगा। अगला नंबर 104 है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा निम्नलिखित में किसके द्वारा विकसित की गई थी, यूजीसी या एनसीईआरटी या एनसीटीई या सीबीएसई। तो किसके द्वारा हो जाएगा साथियों, यह आपका एनसीईआरटी के द्वारा, ठीक ना, एनसीईआरटी के द्वारा आपकी राष्ट्रीय पाठ्यचर्या नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क यानी एनसीएफ, ठीक ना, एनसीएफ 2005 जो होता है यह आपके एनसीईआरटी द्वारा ये विकसित किया गया था। तो इस प्रकार आपका क्या होगा, ये ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक। उसके बाद कक्षा में छात्रों द्वारा पूछताछ, अनुमति दी जानी चाहिए या उसे प्रोत्साहन की जानी। अगर बच्चे प्रश्न पूछते हैं तो उसे क्या करेंगे, अनुमति नहीं दी जानी चाहिए या उसे प्रोत्साहित करना चाहिए या उसे हतोत्साहित कर देना चाहिए कि आज से सवाल तुम नहीं पूछेगा, कि उसे रोकना चाहिए। तो नहीं, उसे क्या करना चाहिए, बच्चे प्रश्न करते हैं तो उसे प्रोत्साहित करना चाहिए, ठीक ना। उसके बाद 106 नंबर, आपके विचार में शिक्षण है। आपके विचार में शिक्षण क्या है? एक प्रक्रिया है या एक कला है या एक प्रतिभा है या इसके साथ साथ एक कला व एक प्रक्रिया है, यानी ये दोनों की बात कर रहा हो तो ये क्या हो जाएगा, एक कला और एक प्रक्रिया आपके विचार में शिक्षण दोनों होता है। उसके बाद है नैतिकता की जहाँ तक बात करता हूँ तो नैतिकता, नैतिकता क्या कहता है, एथिक्स इज ब्रांच ऑफ, तो ये जो होता है साथियों यह इनमें से कोई नहीं वाला ऑप्शन यानी डी हो जाएगा, क्योंकि नैतिकता में जो है उसमें मानव चरित्र का अध्ययन किया जाता है, मानव चरित्र विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। नैतिकता से आपका एथिक्स से क्या गलत है क्या सही है तो इस पर ध्यान दिया जाता है। तो ये आपकी क्या है, ये मानव चरित्र का विज्ञान है, यानी इनमें से कोई नहीं ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक ना। उसके बाद आपका है 108, विद्यालय अनुशासन का मुख्य उद्देश्य क्या है, का पूछा जा रहा है। मुख्य उद्देश्य को लेकर छात्रों के लिए एक सुरक्षित वातावरण प्रदान करना या दोषियों की पहचान करना ताकि उनका निवारण किया जा सके, या शिक्षण के लिए अनुकूल वातावरण, यानी जैसा वातावरण सबके अनुसार अलग-अलग होता है, ठीक ना। तो क्या है आपका ये प्रोवाइड, ये कंडक्ट जो होता है ये आपका किसी भी व्यक्ति के अनुकूल वातावरण होता है, ठीक ना। तो इस प्रकार क्या कर सकते हैं शिक्षण के लिए उसका बेस्ट जो होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद है शिक्षण डैश प्रदान करता है, शिक्षण क्या हो जाएगा 109 का ज्ञान, समझ, कौशल, इनमें से उपरोक्त सभी ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक ना। उसके बाद है 110 नंबर क्वेश्चन है, प्रभावी प्रस्तुतिकरण हेतु हमें क्या करना चाहिए? सीमित शब्द और प्रमुख वाक्यांश ये होगा, या छवियां होगा, या लेआउट होगा, या शैलियां होगा। देखिए इफेक्टिव प्रेजेंटेशन जो होता है ये सीमित शब्द और प्रमुख वाक्यांश दोनों का प्रयोग इसमें उपयोग होना चाहिए, ठीक ना। इफेक्टिव कब होता है? ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी लिख दीजिए कुछ भी बोलते जाइए, नहीं, उसमें भी लिमिटेशन की भावना, शब्द लिमिटेशन जरूर होता है, ठीक ना। इसीलिए परीक्षा में देख के होंगे क्या इतने 50 से 70 शब्दों के बीच लिखे, ऐसा हो सकता था कि नहीं दे कि आप अपना मन से लिखिए 100 200 500, ऐसा नहीं होता है। उसमें भी दीर्घ उत्तरीय भी होता है तो भी उसमें 250 से 300 आपका क्या होता है शब्द का लिमिटेशन रहता है, ठीक ना। तो वो क्या होता है आपका इफेक्टिव होता है, ठीक। उसके बाद है 11 का, यानी 111 का है, निम्नलिखित में कौन दूरदर्शन का शैक्षिक टेलीविजन है? तो आपका यह क्या हो जाएगा? आपका ज्ञान दर्शन हो जाएगा। तो साथियों इसका क्या हो जाएगा? ज्ञान दर्शन आपका उत्तर हो जाएगा। इसके बाद है 112 नंबर क्वेश्चन, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, स्कूल प्रबंधन में एक शिक्षक के लिए आवश्यक कौशल सबसे क्या है? तकनीक, मानवीय और वैचारिक कौशल है, या सक्रिय श्रवण और संचार कौशल है, प्रबंधकीय और प्रशासनिक कौशल है। तो कह रहा है स्कूल मैनेजमेंट की बात हो रही है तो क्या होगा? मैनेजमेंट से ही होगा। तो ये हमारा प्रबंधकीय और ये प्रशासनिक ये कौशल ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक ना। उसके बाद है 113 नंबर, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता को समाप्त करता है? तो यह क्या हो जाएगा? 113 का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी अनुच्छेद 17 हो जाएगा, ठीक ना। उसके बाद है 114 नंबर, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, एक रचनात्मक बच्चे में निम्नलिखित विशेषताएं होती है: रटने की क्षमता या समस्या समाधान के दृष्टिकोण में कठोरता या दिए गए नियमों और मानदंडों के अनुरूप या मूल विचार और अभिव्यक्ति। देखिए जहां मैंने बताया था ओरिजिनल थॉट एंड एक्सप्रेशन, यानी बच्चे की मूल विचार और अभिव्यक्ति की जहां तक बात करें वही आपका सबसे बेस्ट उत्तर होगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो कि करेक्ट है। इसके बाद 115 नंबर क्वेश्चन, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में कौन शिक्षण का सिद्धांत नहीं है? नहीं है, जैसा कि टिक लगाया हुआ है नहीं है। तो देखिए कितना क्वेश्चन है और नहीं से बहुत सारे स्टूडेंटों का गलत हुआ होगा, ठीक ना। पंद्रह का 115 का हमारा क्या होगा, इनमें से कौन सा नहीं है? तो जटिल से अमूर्त वाला ये नहीं है। उसके बाद है सोलह नंबर 116, कौन सा लेखन प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण चरण है? तो सुलेख, जैसे मैंने बताया था, पढ़ाया भी था, शुभोपली क्या पढ़ाया था? शुभोपली क्या होता है? सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। और इसमें ये बताया था अच्छा श्रोता ही अच्छा वक्ता होता है। मैंने एक एक करके अच्छा से समझाया था और देखिए यहीं से प्रश्न उठा भी, तो क्या लिखा होगा? सुलेख आपका ये हो जाएगा, आपका बेस्ट हो जाएगा। उसके बाद है 117 नंबर कि निम्नलिखित में किस श्रेणी के छात्रों को शिक्षक सबसे अधिक पसंद करता है? सक्रिय छात्र, स्वस्थ छात्र, आज्ञाकारी छात्र या अमीर परिवार के छात्र? तो आपका क्या हो जाएगा? ये जो एक्टिव स्टूडेंट होते हैं, जो पढ़ने में तेज होंगे, देखते होंगे टीचर उससे बहुत लगाव रहता है, ठीक ना। तो ये क्या हो जाएगा? एक्टिव छात्र। 118 नंबर क्वेश्चन, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, 118 अधिगम शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में निम्नलिखित में कौन आश्रित चर है? तो पता होगा यह छात्र जो है ये किस पे डिपेंड करते हैं? ये शिक्षक पर डिपेंड करते हैं। तो क्या हो जाएंगे? ये आपका छात्र आपका क्या हो जाएगा साथियों? आपका ये 117 का जो था, जैसा कि आप देख पा रहे हैं 117 का क्या हो जाएगा?
आपका ऑप्शन नंबर ए जो कि करेक्ट आपका हो जाएगा। 118 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा, ये आपका सक्रिय छात्र वाला हो गया। उसके बाद 18 का क्या था, आश्रित चर, तो आपका क्या हो गया, यह छात्र हो जाएगा। उसके बाद 19 यानी 119 नंबर क्वेश्चन, शारीरिक फिटनेस के घटक है, तो आपका क्या हो जाएगा, मांसपेशियों की ताकत या पेशीय सहन शक्ति या गति और लचीलापन या उपयुक्त सभी, तो क्या हो जाएगा, यह उपयुक्त सभी वाला हो जाएगा। उसके बाद 120 नंबर क्वेश्चन, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ताकत मापने के लिए किस प्रकार के पशु अप्स का सुझाव दिया जाता है, तो ये क्या होगा, ये सिंपल पशु अप्स क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका ये करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार 25 क्वेश्चन थे और आपने दे जाना और देखा 25 में कितना नंबर आपका स्कोर है। आप अपने कमेंट बॉक्स में, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक जरूर पहुंचाइए। इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।